हेलो फ्रेंड्स, Dilli Wali Barbie में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं ये है सपना का घर। तो आइए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। अरे शांति, आज जल्दी जल्दी काम कर लो, आज मुझे अपनी सहेली टीना की शादी में जाना है। देखो मैं तैयार हो गई हूँ, बताओ कैसी लग रही हूँ? नजर न लगे दीदी, आप तो बड़ी सुंदर लागत हो। अरे विक्की, अभी तक तुम तैयार नहीं हुए, चलो मैं जल्दी से तुम्हें तैयार कर देती हूँ। माँ जी, आप भी जल्दी से तैयार हो जाइए। अरे बेटा, मैं तो कब से तैयार होके बैठी हूँ, ये देखो। दादी दादी, गांव से चाचू का फोन आया है, ये लीजिए बात कीजिए। हेलो, हाँ बेटा बोलो। प्रणाम माँ। जीते रहो बेटा, कैसे हो?
ठीक हूँ माँ, लेकिन आप लोग कब आओगे? मेरा यहाँ बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा है। जब से आप और बाबूजी गए हो, मेरा बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा है यहाँ। बिल्कुल अकेले हूँ मैं यहाँ।
अरे बेटा, इसीलिए तो मैं चाहती हूँ कि जल्दी से तुम्हारी शादी कर दूँ, पर क्या करूँ, कोई लड़की ही पसंद नहीं आ रही है।
अरे माँ, आप भी क्या शादी की बात करने लगती हो।
अरे देवर जी, हम तो आपके लिए बहुत ही सुंदर लड़की ढूंढेंगे और बहुत ही धूमधाम से आपकी शादी कराएंगे। क्या चाचू की शादी होगी? कितना मजा आएगा ना। अभी तो मैं अपनी सहेली टीना की शादी में जा रही हूँ, आपके लिए भी जल्दी से अच्छी लड़की का पता लगाती हूँ मैं।
अरे भाभी, लगता है आप लोग मेरी शादी करा के ही मानेंगे। हो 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 हो।
इधर हंसी मजाक का माहौल बना हुआ था और उधर टीना कमरे में उदास बैठी अपनी शादी के लिए तैयार हो रही थी। फिर टीना ने देखा कि उसके मम्मी पापा आपस में बात कर रहे हैं। क्या हुआ, आप उदास क्यों लग रहे हैं? बारात आ गई?
हाँ, बारात तो आ गई, लेकिन अब वो लोग एसी मांग रहे हैं। टीना की माँ, अब हमारे पास इतने पैसे तो है नहीं कि हम उन्हें एसी खरीद के दे दें।
हाँ, अब क्या करें?
तुम्हारे पास जितने भी पुराने गहने हैं वो तुम मुझे लाकर दे दो, उन्हें बेचकर मैं एसी ले आता हूँ।
लेकिन पापा, उनके हर मांग को पूरा करना जरूरी थोड़ी है। आप तो पहले से ही कर्ज में डूबे हुए हैं। प्लीज़ मम्मी के गहने मत बेचिए पापा, मैं आपके हाथ जोड़ती हूँ।
अरे बेटी, एक बार तुम्हारी शादी हो जाए तो मेरा टेंशन दूर हो जाए।
तो चिंता मत कर बेटी, सब हो जाएगा। बाय फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अगले एपिसोड में क्या होगा ये जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Dilli Wali Barbie. Bye bye.